उत्रप्रदेश के अमेठी में एक चाचा ने ही अपने भतीजे की मामली बात पर लोहे के रोट से पीट-पीट कर हत्या कर दी जानकारी के अनुसार जगदेशपूर्थ थाना छेतर इस्तित मणवा गाउनिवासी 20 वर्षिय सचिन शुकरवार देरात अपने चाचा की बाईक बाजार ले गया था उस दोरान सचिन से बाईक की चावी कहीं गुम हो गई जिसके बाद चावी के गुम होने की सूचना सचिन ने अपने चाचा को दी तो बस फिर क्या था? चावी के गुम होने की सूचना मिलते ही चाचा आग बबूला हो गए और आनन पानन में सचिन के पास पहुचे और उसे बीच बाजार ही पीटने लगे उसके कुछ देर बाद सचिन और उसके चाचा जब बाजार से वापस घर लोटे तो सचिन के घर पहुचते ही चाचा और अन्य चार यूपकों ने सचिन को दोबारा पीटना शुरू कर दिया उस दोरान चाचा ने सचिन के उपर लोहे की रोट से कई वार किये जिसके चलते सचिन गंभीर रूप से गायल हो गया सचिन के घायल होने की सूचना जब परीजिनों को लगी तो आननफानन में परीजिनों ने सचिन को उपचार के लिए अस्पताल में भरती कराया जहां उपचार के दौरान उसकी मौत हो गई वही मामले में पुलिस अधिक्षक ने बताया कि चाचा और भतीजे के बीच मामली बात को लेकर विवाद हुआ था जिसमें चाचा ने अपने भतीजे पर लोहे की रोड से हमला कर दिया जिसमें यूवक की मौत हो गई आज 20 जन्वरी 2023 ताना जगदिश्पूर अंदरगत मडवा गाउं में एक ठूविलर का चाविक के लेकर एकी परिवार में बाही लोग के देच में विवादार मार्पेट हुई थी इसमें एक सच्ची ने इनका उमर लगबग 20 साल का है गायल हुए थे इनको तुरंत आस्पिटल बेजा गया था लेगिन वहां डाक्ट ने इनको मृत गोशिद किये थे इसी संबंदित गटना संबंदित एक मखेशे उनको फिरासत में लेकर पूच आज क्या जा रहा है फिलाल पुलिस ने शफ को कबजे मिले कर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और आगे की कारवाई शुरू कर दी है